Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बोट नेक की Blouse design शेयर करूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है मेन फैब्रिक को इसमें पहले से ही वर्क किया हुआ है और हमने अस्तर पे मार्किंग कर ली हुई है। तो इस तरह से हमने इसकी लेंथ ली हुई है बैक पार्ट की फोर्टीन इंच और चेस्ट का वन फोर्थ हमने लिया हुआ है अलेवन इंच। हमने two inch extra margin add किया हुआ है इसमें और शोल्डर सेवन इंच लिया हुआ है, आर्म होल सिक्स इंच है और नेक का जो विड्थ है वो थ्री पॉइंट फाइव इंच है और लेंथ हमने यहाँ से फोर इंच लिया हुआ है और इस तरह से राउंड शेप किया हुआ है फ्रेंड्स। तो ये देखिए इसकी टोटल लेंथ हमने यहाँ से टेन इंच लिया हुआ है और इसको इस तरह से राउंड शेप किया हुआ है। आपको जितना चौड़ा चाहिए आप उतना रख सकते हैं। हमने यहाँ पे हल्का कम ब्रॉड कर लिया। इसके बाद हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए कटिंग कंप्लीट हो गई है। इसे ओपन करके दिखा देते हैं, कुछ इस तरीके का लुक आ रहा है। और अब हमें मेन फैब्रिक को सीधा रखना है इस तरह से। इसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है और डिजाइन को सेंटर में मिलाते हुए एक पिन लगा लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से सेंटर निकाल करके एक पिन लगा लिया है हमने और अच्छे से चारों साइड से अस्तर और मेन फैब्रिक को मिलाते हुए नेक की साइड में हमें हाफ इंच का मार्जिन देते हुए पूरे नेक में हमें सिलाई लगाना है। कॉर्नर को अच्छे से निकालना है, सुई को अंदर की साइड रखते हुए ही हमें घुमाना है कॉर्नर्स में, ताकि कॉर्नर्स का शेप अच्छे से आ जाए। और ये देखिए इस तरह से सुई को अंदर की साइड रखना है और घुमाते हुए पूरे नेक की स्टिचिंग कर लेनी है हमें। इसके बाद हमें कमर की साइड स्टिचिंग करनी है। वर्क वाले ब्लाउज में स्टिचिंग थोड़ी सी टफ हो जाती है क्योंकि जो वर्क है वहाँ पे चलती नहीं है सुई अच्छे से, तो बिल्कुल धीरे धीरे सुई चलानी पड़ती है, वरना जो सुई है वो टेढ़ा हो सकता है या टूट भी सकता है। इन बातों का ध्यान दें आप। और इस तरह से नेक के साइड में जितने भी फैब्रिक बच जाते हैं उसे कट करके निकाल लेना है हमें और छोटे छोटे कट्स लगाने हैं नेक के चारों साइड से, जिससे कि पलटने में कोई प्रॉब्लम ना हो और फिनिशिंग बहुत ही अच्छा है। और इस तरह से हमें अंदर की साइड हाथ को घुसाते हुए कपड़े को पलट करके सीधा कर लेना है। और ये जो कॉर्नर्स हैं इसे भी अच्छे से निकाल लेना है फ्रेंड्स। कोई नुकीली चीज़ से आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने स्टिक का यूज किया हुआ है, आप किसी भी नुकीली चीज़ का यूज करके इनके कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है। इसके बाद हमें नेक के साइड साइड में प्रेस स्टिच लगानी है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमें नेक को रख लेना है और सिला लगाना है। ध्यान दें अस्तर वाला जो पार्ट है वो बाहर की साइड दिखे नहीं, बिल्कुल अच्छे से हमें सिला लगाना है इसमें। तो ये देखिए नेक की स्टिचिंग कंप्लीट हो गई है। अब हमें कमर की साइड में भी एज it is stitch लगा लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कमर के साइड में स्टिच लगा लेंगे। और ये देखिए वर्क किए हुए हैं, स्टोन लगे हुए हैं इसमें, तो इसे अच्छे से निकाल लेना है, वरना सुई टूटने का डर रहता है और सुई चलती भी नहीं है इन स्टोन के ऊपर। तो इसे अच्छे से निकाल लेना है, उसके बाद ही स्टिच लगानी है। और अब हमें इसे पलट लेना है और मेन फैब्रिक और अस्तर को साथ में अटैच करते हुए जॉइंट कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से प्रेस करते हुए सिला लगाना है ताकि कोई सिलवट ना लगे फैब्रिक में। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमें हाथों के साथ साथ इस तरह से प्रेस करते हुए सिला लगा लेना है चारों साइड से। और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बच जाते हैं उसे कट करके निकाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से हमें साइड साइड से जितने भी फैब्रिक रहते हैं उसे कट करके निकाल लेना है। तो ये देखिए हमने निकाल लिया फ्रेंड्स। और अब हमें बैक पार्ट के टक्स देने हैं। तो इस तरह से हाफ इंच का हमने टक्स दिया हुआ है बैक पार्ट में, दोनों साइड इस तरह से टक्स दे देंगे, बिल्कुल अच्छे से देना है टक्स। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे स्टोन आ जा रहा है, इसीलिए अच्छे से स्टिचिंग नहीं हो पा रही थी। ये देखिए कंप्लीट हो गया है। और अब हमें पाइपिंग का यूज करना है नेक में, आप चाहे तो लेस का भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए हमने पाइपिंग ले ली हुई है और इस तरह से नेक में लगा लेना है।
कॉर्नर्स में हमें अच्छे से लगाना है ताकि जो इसकी फिनिशिंग है वो अच्छे से आए। तो आप चाहे तो इस तरह से किसी भी चीज़ का यूज करके कॉर्नर्स में अच्छे से पाइपिंग का लगा लेना है। पूरे नेक में हमें इसी तरह से पाइपिंग लगाना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए कॉर्नर्स में अच्छे से हमें लगाना है। इस तरह से अंदर की साइड पाइपिंग को रखते हुए घुमाते हुए लगा लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कंप्लीट हो गया है पाइपिंग लगाना। और एक्स्ट्रा पाइपिंग को कट कर लेंगे और इसे अंदर की साइड स्टिच लगाना है इस तरह से। ये देखिए पूरे नेक में सेम इसी तरह से हमें स्टिच लगा लेना है। तो पाइपिंग लगाना कंप्लीट हो गया है। अब हम इस तरह का लटकन का यूज करेंगे और यहाँ पे सिला लगा देंगे। सेम इसी तरह से हमें दूसरे साइड में भी लटकन लगा लेना है।